पहले रेडार पर रहेगा आशीष। दरअसल एपो बैंक जो जर्मनी का सबसे बड़ा कोऑपरेटिव प्राइमरी बैंक है, उनकी तरफ से एक ऑर्डर इनके हाथ लगता हुआ 278 मिलियन डॉलर की ये डील है, साढ़े सात सालों की ये डील है। तो थोड़े से लॉन्ग टर्म ऑर्डर्स अब फिर से क्लॉक इन करती हुई ये कंपनियां दिखाई दे रही हैं। दो दिन पहले हम Wipro की वो 500 मिलियन डॉलर की डील की बात कर रहे थे और अब HCL Tech ने भी एक डील अनाउंस की है 278 मिलियन डॉलर की। आ, इसके साथ ही ट्यूब इन्वेस्टमेंट्स, ट्यूब इन्वेस्टमेंट्स आपको याद होगा अपनी ग्रीन एनर्जी आर्म के लिए फंड रेज की तैयारी कर रहा था वो TI clean mobility private limited. उन्होंने एक डेफिनेटिव अग्रीमेंट साइन कर लिया साउथ एशिया की एक ग्रोथ इन्वेस्ट करके है और साउथ एशिया ईबीटी ट्रस्ट के साथ, और वो फंड फ्लो आता हुआ दिखाई देगा। तो बेसिकली वो 3000 करोड़ जो कंपनी रेस करना चाह रही थी उसके लिए तमाम जो तैयारी है वो पूरी होती हुई दिखाई दे रही है। आ, साथ ही साथ टीवीएस सप्लाई चेन सॉल्यूशंस, इन्होंने एक डील जीती है डैमलर ट्रक एजी के साथ, तो वो स्टॉक भी आप रेडार पर रखेंगे। एक स्ट्रेटेजिक करार किया है दरअसल कंपनी ने। कल Interglobe Aviation की बड़ी ब्लॉक में जहां भाटिया परिवार ने बेचा, तो basically Interglobe private limited enterprises private limited ने 1.9% स्टेक बेचा है, लेकिन खरीदार का नाम जो बड़ा सामने निकल कर आया है वो दरअसल है City Group global Mauritius private limited का। इन्होंने लगभग 0.8% यानी कि साइजेबल चंक दरअसल खरीदा है Interglobe Aviation में। आ, बाकी खरीदारों के नाम सामने नहीं है, तो सिटी ग्रुप एक लार्ज बायर है। डॉलर इंडस्ट्रीज, और ये एक अपडेट आ रहा है कि डॉलर इंडस्ट्री ने आ, कहा है कि हाईएस्ट एवर रेवेन्यू इन्होंने एफ आई ट्वेंटी फोर में दरअसल किया है क्लॉक। अब उस लिहाज से आ, यहाँ पर कंपनी कह रही है कि 50 एक्सक्लूसिव ब्रांड आउटलेट्स ये साउथ इंडिया में खोलेंगे 27 तक और 50% तक की ग्रोथ ये साउथ इंडिया के market में एफ आई ट्वेंटी फाइव में ही हासिल करते हुए दिखाई देंगे। तो वो एक स्टॉक जिस पर आपकी नजरें होनी चाहिए। Wipro और TCS भी आज खबरों में है। Wipro ने एक लैब 45 एआई प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है। बेसिकली ये जनरेटिव एआई का प्लेटफॉर्म होगा। 10 जेन एआई एप्लीकेंट्स, हजार जेन एआई एजेंट्स दरअसल यहाँ पर काम करते हुए दिखाई देंगे। आ, साथ ही साथ आ, आप देखिएगा TCS ने भी एक IoT engineering lab Ohio America में दरअसल खोली है। इनोवेशन पर, एक्सेलरेशन पर काम करती हुई ये कंपनी दिखाई देगी अपने अलग-अलग क्लाइंट्स के लिए। तो ये कुछ stocks हैं जो आपको नजरें में रखनी चाहिए आज।
रखिए रडार पे भाई। और ट्यूब इन्वेस्टमेंट से याद आया, वीकेंड पे अपडेट था, इस कंपनी के चेयरमैन को global EY leader of the year award मिला था। गजब है। आ, अच्छा <clears throat> क्विकली आज का इवेंट्स कैलेंडर अब आपके सामने रख देता हूं। कुछ चीजें अपफ्रंट मेंशन कर रखी हैं पर रिपीटेटिव हो जाएंगे, इंपॉर्टेंट है। वेडनेसडे निफ्टी बैंक की वीकली एक्सपायरी का स्केड्यूल। शाम आज साढ़े पांच बजे हमारा इन्फ्लेशन का प्रिंट आएगा।
अप्रैल में था 4.83, इसी के इर्द गिर्द नंबर्स हैं, कुछ 4.8, 4.9 तक के एक्सपेक्टेशंस पेग किए जा रहे हैं, तो बहुत ज़्यादा मूव नहीं करेगा इन्फ्लेशन, शायद अप्रैल के नंबर्स के आसपास रहे। साथ साथ हमारा अप्रैल का आईआईपी आएगा, पर वो डेटेड रहता है, अपने लिए इन्फ्लेशन का प्रिंट ज़्यादा इंपॉर्टेंट। अपने लिए अपना इन्फ्लेशन इंपॉर्टेंट था, दुनिया के लिए यूएस का इन्फ्लेशन इंपॉर्टेंट है। शाम छह बजे वो नंबर्स आएंगे और शायद इस बार का इन्फ्लेशन प्रिंट, उसका डायरेक्शन फेड के रेट कट्स का टाइम टेबल डिसाइड करे। पॉवेल साहब की स्पीच उस पर बहुत डिपेंडेंट होगी, इसीलिए इंपॉर्टेंट। दो दिनों की फेड की बैठक जब खत्म होगी तो रात साढ़े ग्यारह बजे फेड का interest rate decision, Jerome Powell साहब की स्पीच बारह बजे। हालांकि दरों में कोई छेड़छाड़ कोई नहीं मान रहा होगी, स्टेटस को पॉलिसी फिर से होगी, पर पॉवेल साहब की स्पीच अगर कुछ हाईलाइट कर दे, बता दे क्या टाइमलाइंस पे ये लोग वर्क कर रहे हैं, या वो डॉट प्लॉट क्लैरिटी दे दे कि इस टाइमलाइन पे ब्याज दरों में कटौती एक्सपेक्टेड है 2024 के सेकेंड हाफ में, वो बाजार कोई भी डिटेल उस तरह की हाथों हाथ लेगा। ओपिनियन बहुत डिवाइडेड है सितंबर और दिसंबर के बीच में रेट कट्स को लेकर। आंध्र प्रदेश इलेक्शंस 2024, टीडीपी चीफ चंद्रबाबू नायडू साहब सुबह ग्यारह बजकर सत्ताईस मिनट पे ओथ लेंगे। ग्यारह बजकर सत्ताईस मिनट ऐसा साउंड कर रहा है सीएनबीसी आवाज पे प्रोग्रामिंग। हमारे शो भी ऐसे शुरू होते हैं। चंद्रबाबू नायडू साहब की ओथ भी ग्यारह सत्ताईस पे। ऐसे ही फिर शाम को ओडिशा के सीएम, चार टाइम एमएलए और नए और सीनियर बीजेपी लीडर मोहन चरण मांझी साहब सीएम बनेंगे। शाम पांच बजे ओडिशा में शपथ ग्रहण समारोह है। जापान का पीपीआई, चाइना का सीपीआई आना था, आ गया है। अभी कुछ ही देर पहले टिकट टीम फ्लैश कर रही थी, एक्सपेक्टेशन थोड़ा ठंडा होकर ही वहां का इन्फ्लेशन प्रिंट आया है। यूके का जीडीपी नंबर आ जाएगा, यूएस में क्रूड ऑयल इन्वेंट्री सामने आएंगी। टाटा केमिकल्स पंद्रह रुपए एक्स डिविडेंड होने जा रहा है, ध्यान रखिएगा। बोर्ड मीट्स में 361 वैम, वो आईएफएल वेल जो पुराना नाम था, प्रेफरेंशियल शेयर जारी करने पर कंपनी का बोर्ड विचार करेगा। उस रिलीज में यह तक मेंशन है कि एक परसेंट से कम शेयर कैपिटल का हम लोग प्रेफरेंशियल अलॉटमेंट करेंगे। शोभा राइट्स इशुएंस को बोर्ड ने मंजूरी दी थी, आज उस राइट्स इशुएंस के कॉन्टोर्स डिसाइड होने हैं, किस भाव पे, किस तारीख पे, इंटाइटलमेंट रेशियो क्या होगा, वगैरह वगैरह। आज 12 बजे real estate company Brigade Enterprises की भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस शेड्यूल्ड है। अपने चेन्नई के लेकर प्लान्स अनवेल करे जाएंगे, तो ये सब stocks रडार पे रहेंगे। वो इक्सिगो का आईपीओ आज बंद होगा। राहुल गांधी साहब आज वायनाड जाएंगे केरला, मेरे ख्याल से वो वहां के वोटर्स को थैंक करने के लिए। मानसून 2024 प्रोग्रेस बढ़िया थी, महाराष्ट्र में, मुंबई में समय से पहले पहुंच गया था। आज आईएमडी कह रहा है साउथ गुजरात में भी दस्तक मानसून दे जाएगा। इसकी प्रोग्रेस कीनली वॉच आउट सब कर रहे हैं। आज world day against child labour है और आज Aadhaar card versus green card है, इंडिया वर्सेस यूएसए, शाम को मुकाबला है। <laughs> तो रेडार पर रहेगा ये मैच भी। एक काम कर रहा हूं, क्विकली छोटा सा ब्रेक ले लिया जाए। ब्रेक के उस पार जब।
बता दें कि Moneycontrol पर दिए गए विचार एक्सपर्ट्स के अपने निजी विचार होते हैं। वेबसाइट या मैनेजमेंट इसके लिए उत्तरदायी नहीं है। यूजर्स को Moneycontrol की सलाह है कि कोई भी निवेश निर्णय लेने से पहले सर्टिफाइड एक्सपर्ट की सलाह लें।